हरियाणा में अब रोडवेज रफ्तार पकड़ने लगी है। कोरोना संक्रमण काल में बंद पड़ी रोडवेज बसों का पहिया फिर से घूमने लगा है। इससे यात्रियों को काफी राहत मिलने वाली है। दरअसल हरियाणा में लॉकडाउन के चलते रोडवेज बसों को बंद कर दिया गया था। सभी रोडवेज डिपो पर कुछ बसें ही चल रही थी, लेकिन अब बसों की सेवा को बहाल किया जा रहा है। अब हरियाणा के जिला मुख्यालयों पर बसों की सेवाओं को शुरू कर दिया गया है। वहीं दिल्ली, चंडीगढ़, पंजाब, राजस्थान और पड़ोसी राज्यों में भी बसों की सेवा शुरू होने लगी है। प्रदेश के सिरसा, हिसार, रोहतक, जींद, अंबाला, पंचकुला, रेवाड़ी, नारनौल, गुरुग्राम, पलवल, फरीदाबाद समेत सभी बस डिपो से लंबे रूटों की बसों का संचालन धीरे धीरे शुरू हो रहा है। यात्रियों की सुविधा के लिए हरियाणा से दिल्ली, चंडीगढ़, राजस्थान और पंजाब के कई जगहों की बस सेवाएं शुरू कर दी गई हैं। बसों की ऑनलाइन टिकट बुकिंग और समय सारिणी के लिए आप हरियाणा रोडवेज परिवहन निगम की ऑनलाइन टिकटिंग बुकिंग सेवा पर जाकर देख सकते हैं। रोडवेज बसों में सफर के लिए यात्रियों को नियमों का विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा। बसों में फिलहाल 50 फीसदी सवारियां ही बैठ रही हैं। वहीं फेस मास्क और सैनिटाइजर का इस्तेमाल जरूरी होगा। बसों में यात्रा करने से पहले यात्रियों का टेम्परेचर चेक किया जाएगा।